जो कैमरा सेक्शन है यहाँ पे आके आप जाएंगे आईपी कैमरे के ऑप्शन पे। दोस्तों मैक्सिमम क्या होता है कि यहाँ पे ऑटोमेटिकली आईपी शो हो जाता है। दोस्तों यहाँ पे ऑनलाइन डिवाइस में हम जाते हैं तो एक बार अपने आईपी कैमरे को बंद करता हूँ और देखता हूँ कौन सा आईपी मेरा बंद हो रहा है। तो अब सिंपल सा हो गया, मेरा जो राउट कैमरा है उसका आईपी एड्रेस है one nine two dot one six eight dot zero dot triple one. इसके बाद सेकंड ऑप्शन था हिकविजन का, तो ये हमारा कैमरा जो है वो ऑन विफ है, तो इसको ऑन विफ कर देते हैं। सो दोस्तों जैसा आप देख रहे हैं मेरा कैमरा प्ले हो गया है। दोस्तों एक क्वेश्चन बार बार हमसे पूछा जाता है अगर हम Cctv कैमरे काम करते हैं, कस्टमर चाहता है कि मेरे घर पे वाईफाई कैमरा लग जाए, क्योंकि घर के अंदर वायरिंग करना काफ़ी दिक्कत होती है कि वायरिंग करके सारे ओपन वाले के जाना, और कस्टमर ये भी चाहता है कि वो कैमरे मेरे टीवी पे एलईडी मॉनिटर पे शो हो। कई बार ऐसा होता है कि कस्टमर के यहाँ पे चार कैमरे या दस कैमरे लगे हुए हैं या फिर पाँच कैमरे लगे हुए हैं, DVr आठ कैमरे का है, तो वो कहता है कि मेरे एक या दो कैमरे और लगा दो यहाँ पे ही घर के अंदर, और उस कैमरे का डिस्प्ले भी मेरे DVr के अंदर दे दो। सो गाइज आज मैं लेके आया हूँ एक आईपी कैमरा, वाईफाई कैमरा कहते हैं इसे। तो बेसिकली कोई वायर लगती नहीं है, सिर्फ इसमें पावर केबल जाती है और कोई भी वायर लगती नहीं है। तो इसे कनेक्ट कैसे करते हैं इसकी तो वीडियो पहले बना चुका हूं मैं। बेसिकली इस कैमरे की तो नहीं, लेकिन CP प्लस वगैरह की जो कैमरे आते हैं या फिर कुछ एक लोकल कैमरे भी आते हैं उनकी भी वीडियो बना चुका हूं। सो अगर आप कहेंगे तो इस कैमरे को लेके भी वीडियो बना दूंगा मैं। सिर्फ होना क्या चाहिए, जो आपका ये वाला कैमरा है वाईफाई कैमरा, आपको उसकी मैनुअल चेक करनी है, वो ऑन वेव सपोर्टेड होना चाहिए। गाइस अगर आप इस कैमरे के बारे में कुछ जानना चाहते हैं तो उसकी डिटेल मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां पर जाके आप इस कैमरे को वॉच कर सकते हैं, क्योंकि ये कैमरा ऑन वेव सपोर्टेड है। इसको मैं अपने DVR पे कनेक्ट करने वाला हूं। आज की वीडियो में मैं आपको एक चीज़ नहीं कई सारी चीज़ें बताने वाला हूं। तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं और आपके पास टाइम है तो ही देखिए, क्योंकि थोड़ी सी लेंथी वीडियो हो सकती है, लेकिन इसमें आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। हिकविजन का DVr है जिसमें हम इसको अटैच करने वाले हैं। सो DVr जहाँ पे मेरा है वहाँ पे मेरा इंटरनेट भी नहीं है, वहाँ पे मेरा कनेक्शन नहीं है, मतलब राउटर में लगा है लेकिन यहाँ तक कोई वायर नहीं आ रही, लैन केबल नहीं आ रही। तो आपको सारी चीज़ें मैं वन बाय वन बताने वाला हूँ। और इस कैमरे को जो कैमरा है और ये जो DVR है, आप DVR देख सकते हैं। सो गाइस मेरा DVR भी यहाँ पड़ा हुआ है, कैमरा भी यहाँ पड़ा हुआ है, राउटर मेरा अंदर लगा हुआ है कमरे के अंदर। तो हम DVR को इस कैमरे से कनेक्ट करने वाले हैं विदाउट एनी वायर। तो ऐसा कई बार इशू आता है कि कस्टमर कहता है जी मेरे घर के अंदर तीन या चार कैमरा लगा दो और मेरे जो एनवीआर या DVR है उसके अंदर डिस्प्ले दे दो, तो कैसे आप ऐड कर सकते हैं उसको लेके चलूँगा, आपको लेके चलूँगा अपनी DVR के डिस्प्ले पे क्या क्या सेटिंग करनी पड़ती है, कैसे आईपी कैमरा ऐड करना पड़ता है। आईपी कैमरा फिलहाल चल रहा है मेरे फ़ोन पे, आपको दिखाता हूँ एक बारी आईपी कैमरा चला के। सो गाइज आगे हैं मेरे फ़ोन के अंदर, आपको मेरा डिस्प्ले दिखाई देगा फ़ोन का। तो इसकी एक ऐप है Y C C three sixty five plus, तो इस ऐप के अंदर ये कैमरा मेरा कनेक्टेड है जो कि आपको दिखाई देगा चलता हुआ।
टू वे कैमरा है, मतलब इसमें टू वे टॉक भी आती है, कैमरा अप डाउन भी होता है। सो इसकी आवाज़ बंद कर देते हैं और कैमरे को हल्का सा देखते हैं। मैं दिखाता हूँ आपको अपनी शक्ल। सो गाइस ये रहा, मैं आपको दिखा देता हूँ। सो आपको मेरी शक्ल दिखाई दे रही होगी। ये कैमरा बेसिकली हमारा वाईफाई कैमरा है जो कि आपके सामने चलता हुआ दिखाई दे रहा है। इसमें टू वे टॉक भी है, अगर हम कुछ बात बोलेंगे hello hello so two way talk भी है, camera up down up right left up down भी होता है और ये ऑन वेव सपोर्टेड है, तभी ये DVR पे कनेक्ट हो सकता है। तो इस कैमरे को जो कि हमारी ऐप के थ्रू चल रहा है, इसको हम DVR पे कनेक्ट करने वाले हैं। DVR हो या एनवीआर हो, आजकल जो DVR लेटेस्ट आ रहे हैं वो भी ऑन वेब सपोर्टेड होते हैं। सो कैमरे को बंद कर देते हैं एक बारी अपने फ़ोन पे। सो गाइज अब लेके चलूंगा आपको अपनी DVR के डिस्प्ले पे, जहाँ पे क्या क्या सेटिंग करनी पड़ती है आपको वो बताऊंगा। तो दोस्तों आ गए हैं मेरे DVR के डिस्प्ले पे। सो यहाँ पे आपको दिख रहा है ये मेरा आठ कैमरे का DVR है। DVR के पीछे जो है BNC आठ लगी हुई है। इस पे हमें बेसिकली IP camera add करना है। तो आजकल जो डिफ़ॉल्ट DVR आते हैं उनमें नौवे कैमरे के बदले यहाँ पे आईपी का साइन बना होता है। अगर आपका ये वाला साइन नहीं आ रहा तो आपने खोलना है मेन मेन्यू, यहाँ पे डालना है पासवर्ड, यहाँ पे जाना है कैमरे वाले सेक्शन के अंदर। तो आप जाएंगे कैमरे सेक्शन के अंदर, तो यहाँ पे आप आईपी कैमरे पे जाएंगे तो यहाँ से आप एनेबल कर सकते हैं आईपी कैमरा। तो बेसिकली मेरा जो DVR है वो आठ कैमरे सपोर्ट करता है एनालॉग, उसके बाद जो दो कैमरे हैं वो सपोर्ट करता है आईपी। तो ये मेरा एट प्लस टू का DVR है जिसमें दस कैमरे चलते हैं। तो आईपी कैमरा ऐड करने के लिए सबसे पहले मुझे देखना पड़ेगा मेरा DVR नेट से कनेक्टेड है कि नहीं है। तो एक बार चलते हैं नेटवर्क सेक्शन के अंदर। सो गाइज मैंने अपने DVR पे कोई भी वायर कनेक्ट नहीं की हुई, तो कैसे वो शो होगा? दोस्तों अगर आपको एक बात बता दूं, अगर आपका वाईफाई कैमरे का ऑप्शन नहीं आ रहा या वाईफाई का ऑप्शन नहीं आ रहा और आपका DVR सपोर्टेड है वाईफाई के, तो आपको अपने DVR को अपग्रेड करना पड़ेगा। लास्ट वीडियो मेरी आई थी जिसमें बताया था कैसे अपने DVR को अपग्रेड कर सकते हैं। सो आप बेसिकली अपने DVR को अपग्रेड करके चेक कर सकते हैं कि आपका वाईफाई का ऑप्शन में एनेबल होता है कि नहीं होता। अगर आपका वाईफाई का ऑप्शन में एनेबल हो जाता है तो एक डिवाइस आती है जिसके थ्रू आप अपने DVR को ऑनलाइन कर सकते हैं। तो बेसिकली मेरे पास ये DVR डिवाइस पड़ी है, तो मैं इसको अपने DVR के बैक साइड में कनेक्ट कर देता हूं और एक बार इसको रिफ्रेश भी कर देता हूं ताकि मेरा वाईफाई शो हो जाए। सो गाइज यहाँ पे आप देख रहे हैं मेरा वाईफाई शो हो गए, तीन वाईफाई हैं, गुलशन हॉटस्पॉट नाम से मेरा वाईफाई चल रहा है अभी करंटली। तो बेसिकली इसको कनेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे मांग रहा है पासवर्ड, तो यहाँ पे मैं DVR जो राउटर का पासवर्ड है, वाईफाई का पासवर्ड वो डाल देता हूँ।
सो गाइस पासवर्ड डाल दिया है यहाँ मैंने, एंटर कर देते हैं और इसे करते हैं कनेक्ट के लिए ओके। ओके करते ही ये कनेक्टिंग होना स्टार्ट हो जाएगा और जो डिस्कनेक्टेड आ रहा था वहाँ पे कनेक्टेड लिख के आ जाएगा। सो अभी डिस्कनेक्टेड ही आ रहा है। सो गाइस मेरा जो है नेटवर्क कनेक्ट हो गया है, यहाँ पे लिख के आ रहा है कनेक्टेड। अब मुझे करना क्या है, टीसीपी आईपी देखना है कि मेरे आईपी कैमरे के आईपी इशू हो गए होंगे। यहाँ वाईफाई के अंदर जाऊंगा तो लैन के तो नहीं, अगर मैं लैन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे डब्ल्यू लैन जीरो पे जाता हूँ तो मेरा जो राउटर का आईपी है वो इसने ले लिया है और मेरा जो वाईफाई के थ्रू DVR जो है ऑनलाइन कनेक्टेड हो गया है। अगर हम स्टेटस में भी जाएंगे एडवांस के अंदर तो यहाँ पे प्लेटफॉर्म एक्सेस में जाएंगे तो यहाँ पे मेरा DVR का स्टेटस जो आएगा वो ऑनलाइन शो हो रहा होगा। तो यहाँ पे ऑनलाइन शो हो रहा है। तो अभी DVR में एक बीप बज रही है, वो क्यों बज रही है? क्योंकि मेरे DVR में हार्ड डिस्क नहीं लगी। अगर आपके DVR में हार्ड डिस्क नहीं लगी तो आपकी ऐसी बीप बज रही है और आप चाहते हैं हार्ड डिस्क लगाए बिना बीप बंद करना। सो गाइस एक निशानी होती है कि आपका DVR जो है रिकॉर्डिंग नहीं कर रहा। तो मेरे मुझे पता है कि मेरे DVR में हार्ड डिस्क नहीं है, बट आपके DVR में हार्ड डिस्क है फिर भी ये बीप आ रही है, मतलब कि हार्ड डिस्क खराब हो सकती है। तो आपने अगर इस बीप को बंद करना है तो आपने जाना है सेटिंग के अंदर। सेटिंग के अंदर आपको मिलेगा इवेंट का ऑप्शन, सिस्टम के अंदर इवेंट, इवेंट के अंदर आप आएंगे तो यहाँ पे आपको ऊपर कई सारे ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ मिलेगा सबसे एंड का ऑप्शन एक्सेप्शंस, तो आपने एक्सेप्शन पे जाना है। यहाँ पे हार्ड डिस्क फुल अगर होती है तो बीप करे तो मैं इसका बीप का साउंड हटा देता हूँ यहाँ से। और दूसरा इसमें और भी ऑप्शंस आएंगे, जैसे हार्ड डिस्क फुल के अलावा और क्या है, इस पर क्लिक किया हार्ड डिस्क एरर, अगर एरर हो तो भी ये बीप करेगा। तो इसकी भी हम बेसिकली ऑडियो एनेबल हटा देते हैं कि ये शो ना करे, कोई वार्निंग ना दे। तो ये आप यहाँ से अपना सारे जो भी यहाँ आईपी कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, यहाँ से आप इस इसको बंद कर सकती हैं। रिकॉर्ड एक्सेप्शंस, तो रिकॉर्ड मेरा नहीं हो रहा तो बेसिकली यहाँ से मैं इसको भी हटा देता हूँ ताकि मेरे तीनों में से कोई भी रीज़न की वजह से बज रहा हो तो उन तीनों के रीज़न से बंद हो जाए। तो मैंने अपने बीप को बंद कर दिया है, अब कोई भी बीप मेरा नहीं आएगा। अब क्या होगा, अब मुझे करना है आईपी कैमरा ऐड। तो अभी देखते हैं डिस्प्ले पे तो मेरा कोई भी कैमरा ऐड नहीं है, मेरे आठ कैमरे ही चल रहे हैं। सो गाइज मेरे नौवे फ्रेम पे यहाँ प्लस का साइन बन के आ रहा है। अगर आपका ना आ रहा हो तो आपको ऐड आईपी कैमरे का ऑप्शन पे जाना है, मतलब कैमरे के सेक्शन पे जाएंगे तो वहाँ पे ऐड आईपी कैमरा, तो वहाँ से भी आप ऐड कर सकते हैं। तो मैं जस्ट यहाँ से क्लिक करता हूँ प्लस पे और यहाँ पे करते हैं जस्ट कैमरा सर्च कि हमारा कोई कैमरा सेम नेटवर्क पे चल रहा है कि नहीं चल रहा। इसका आईपी आ जाएगा इस वाले कैमरे का। तो बेसिकली देखते हैं कि इसका आईपी क्या आ रहा है। मेरा DVR का आईपी तो वन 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 जीरो वन आ रहा था। गाइस अगर आपको यहाँ पे कोई भी आईपी शो नहीं होता तो आप जाएंगे सीधा कैमरे वाले सेक्शन के अंदर, जो कैमरा सेक्शन है यहाँ पे आके आप जाएंगे आईपी कैमरे के ऑप्शन पे। आईपी कैमरे के आने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस है। तो कस्टम ऐड पे क्लिक करना है आपने, यहाँ पे वही फंक्शन खुल जाएगा जो कि आपका पहले शो हो रहा था। तो यहाँ पे देखते हैं सर्च करके ऐड करके कि यहाँ पे आ, शो हो रहा है कि नहीं हो रहा कहीं आईपी कैमरा। दोस्तों मैक्सिमम क्या होता है कि यहाँ पे ऑटोमेटिकली आईपी शो हो जाता है। दोस्तों अगर किसी वजह से आपका जो आईपी कैमरा है वो यहाँ पे शो नहीं होता, आईपी शो नहीं होते, तो आपने क्या करना है, आपने सिंपली जाना है कंप्यूटर पे, अपने पीसी या लैपटॉप पे, आपको देखना है DVR का आईपी क्या है। सो बेसिकली मैं आ गया अपने गूगल क्रोम पे।
और यहाँ पे एक बारी चेक कर लेता हूँ अपने Dvr का आईपी एड्रेस क्या है मेरे। तो यहाँ बेसिकली अपना राउटर ओपन कर लेता हूँ एक बारी, जो मेरा राउटर लगा हुआ है। दोस्तों यहाँ पे ऑनलाइन डिवाइस में हम जाते हैं तो यहाँ पे आईपी एड्रेस आ जाएंगे। डेस्कटॉप का आईपी क्या है, ईएसपी का आईपी क्या है। तो मेरे जो कैमरा है उसका आईपी है one nine two dot one six eight dot zero dot hundred. तो मुझे ये आईपी देखना है यहाँ से, और मैंने आईपी देख लिया है। एक मुझे ये वाला आईपी दिख रहा है अलग सा, और एक मुझे आईपी दिख रहा है ये वाला ट्रिपल वन। तो इन दो में से एक मेरा आईपी कैमरा है। तो एक बार अपने आईपी कैमरे को बंद करता हूँ और देखता हूँ कौन सा आईपी मेरा बंद हो रहा है। तो मैंने अपने आईपी कैमरे को बंद कर दिया है। अब एक बार रिफ्रेश करते हैं कि हंड्रेड वाला आईपी गया या फिर मेरा वाला आईपी गया जो हमारा दूसरा आईपी है। सो एक बार वापस चलते हैं स्टेटस पे और आते हैं। फोर डिवाइस रह गई हैं अब मेरी। अब फोर में से देखता हूँ हंड्रेड वाला आईपी है, ट्रिपल वन वाला आईपी नहीं है, मतलब मेरा जो कैमरा है उसका आईपी एड्रेस ट्रिपल वन है। सो अब एक बारी वापस केबल लगा देता हूँ अपने कैमरे की। तो अब सिंपल सा हो गया, मेरा जो राउट कैमरा है उसका आईपी एड्रेस है one nine two dot one six eight dot zero dot triple one. तो अब इसे को कर देते हैं बंद और खोलते हैं वापस हमारा कैमरा। सो गाइस हमारा इंटरनेट कनेक्टेड है। अब चलते हैं वापस बाहर मेन्यू पे और एक बारी पहले लाइव चेक करते हैं ऐसे क्लिक करके कि ऐड हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो क्लिक किया यहाँ पे, एक बार सर्च कर देख लेते हैं कि ऐड हो रहा है कि नहीं हो रहा। अगर ऐड नहीं होता, यहाँ पे कैमरा शो नहीं होता, फिर हम आईपी कैमरा जो है वो मेंशन करेंगे यहाँ पे। जैसे हमारा आईपी एड्रेस था one nine two dot one six eight dot zero dot triple one. इसके बाद सेकंड ऑप्शन था हिकविजन का, तो ये हमारा कैमरा जो है वो ऑन विफ है, तो इसको ऑन विफ कर देते हैं। यहाँ पे आपकी जो पोर्ट है वो 80 आ रही है, सो आपको आपके कैमरे की पोर्ट भी पता होनी चाहिए। सो एक बार इसको ऐड कर देखते हैं कि ऐड हो रहा है कि नहीं हो रहा। सो दोस्तों जैसा आप देख रहे हैं मेरा कैमरा प्ले हो गया है। गाइस आपसे एक चीज़ और कहना चाहूँगा, अगर किसी वजह से आपका कैमरा ऐसे कनेक्ट नहीं होता तो आप Dvr को लैन से जोड़ें, क्योंकि समटाइम ऐसा होता है कि हमारा जो Dvr है वो वाईफाई स्टिक से कैमरे को सर्च नहीं कर पाता, कैमरा नहीं प्ले कर पाता। सो अगर आपका Dvr में कैमरा किसी वजह से ऑन विफ कैमरा प्ले नहीं हो पाता, येलो साइन आता है, तो आपको Dvr को लैन वायर से जोड़ना है। सो इस तरीके से आप अपने Dvr में दो, तीन, चार, पाँच जितने मर्जी वाईफाई कैमरे आपके लगे हों वो आप इसमें प्ले कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। जैसा आप देख रहे हैं मेरे Dvr में मेरा वाईफाई कैमरा जो कि ऑन विफ सपोर्टेड है वो प्ले हो गया है। गाइस इस कैमरे की जो वीडियो है वो लेके आऊँगा जल्दी कि कैसे ये वर्क करता है, कैसे ये ऑन भी सपोर्टेड कैमरा, अगर आपको सिर्फ कैमरा सेपरेट लगाना है अपने घर पे बिना किसी वायर के, तो आप कैसे लगा के अपने घर पे वाईफाई के थ्रू अपने DVR में कनेक्ट कर सकते हैं। नहीं तो अपने मोबाइल फ़ोन पे भी आप देख सकते हैं, इसकी रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। काफ़ी यूजफुल कैमरा है। सो गाइस, इस तरीके से जैसा आपको दिखाया मैंने बिना किसी वायर को लगाए अपने DVR में, अपने DVR में नोवा कैमरा जो कि IP camera हम ऐड कर सकते हैं उसको यूज़ करके मैंने प्ले कर दिया है। तो उम्मीद करूंगा आपको ये फंक्शन पसंद आया होगा, आपको ये ऑप्शन पसंद आया होगा और आपने इस वीडियो को लाइक किया हो। गाइस, आपके जो लाइक्स हैं मोटिवेट करते हैं मुझे और अच्छी और यूनिक वीडियो बनाने के लिए। So thank you so much, आप जो मेरे वीडियो को इतना प्यार करते हैं, इतने एंड तक मेरी वीडियो पे बने हुए हैं। भगवान आपका दिन शुभ करे। Thank you so much.